हरे कृष्णा, आज की कहानी में आपका हृदय से स्वागत है। सुषेन रामायण महाकाव्य के महत्वपूर्ण पात्रों में से एक हैं। वे वानर राज बाली के ससुर हैं और सर्वश्रेष्ठ चिकित्सक भी। रावण से युद्ध के दौरान लक्ष्मण जी को रावण के पुत्र मेघनाथ ने नागपाश में बाँध दिया था। लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए। सुषेन ने चिकित्सा करके जड़ी बूटी खिलाकर लक्ष्मण जी के प्राण बचाए। राम जी रावण के वध के बाद सीता जी को लेकर अयोध्या चले गए और सुषेन सुमनसपर्वम नामक पर्वत पर रहकर वहाँ के सभी बीमार लोगों का इलाज करते रहे। एक दिन राम जी ने सुषेन को याद किया। हनुमान जी तुरंत उसकी खोज में निकल पड़े, परंतु सुषेन को समाधि प्राप्त हो चुकी थी। हनुमान जी ने पूरी बात जाकर राम जी को बताई। राम जी और सीता जी वहाँ गए और सुषेन की समाधि पर एक शिवलिंग था। जैसे जैसे शिवलिंग बढ़ता गया, लोग स्वस्थ होते गए। इस स्थान को मल्लिकार्जुन स्वामी कहा जाता है। स्थानीय भाषा में हिरण की खाल को अजीना कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि पांडवों में से अर्जुन ने इधर पूजा की थी, इसलिए इसका नाम मल्लिकार्जुन था। आंध्र प्रदेश के श्री काकुलम ज़िले के रविवलसा गांव तिरुकोइल में स्थित है। ये शिवलिंग सात फीट ऊंचा और दस फीट चौड़ा है। इस क्षेत्र पर शासन करने वाले राजा स्वयंभू लिंगम के लिए एक विशाल मंदिर बनाने की सोच रखते थे और वो उन्होंने पूरी भी की। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।